Hello friend, मैं हूँ स्नेहा snehasharmakitchen में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ही टेस्टी लिट्टी बनाऊंगी जो बिहार की बहुत ही फेमस recipe है। तो इसके लिए ये दो मीडियम साइज़ का प्याज ली हूँ, बीस पच्चीस लहसुन की कलियाँ हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से चार हरी मिर्च और थोड़े सा धनिया पत्ती। तो सभी को बिल्कुल बारीक कट कर लेंगे। इस recipe में हरी प्याज को और सभी सब्जियों को बिल्कुल बारीक ही कट करें, तब बहुत ही अच्छी बनेगी। इस recipe में लहसुन थोड़ा ज़्यादा जाता है इसलिए ज़्यादा ली हूँ। और धनिया पत्ती सभी को अच्छे से बारीक कट करके इसमें डाल दी हूँ एक बड़े से बाउल में। उसके बाद इसमें अचार डालेंगे। तो इसके लिए ये दो तीन आम का अचार ली हूँ और साथ में अचार वाला ही तेल डाल रही हूँ। तो इसमें टू टेबल स्पून अचार वाला ही तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी, लेकिन यहाँ पे सरसों तेल का ही यूज करें, मस्टर्ड ऑयल का ही यूज करें, उससे बहुत ही अच्छी बनती है। इस recipe में रिफाइंड ऑयल का यूज बिल्कुल ना करें। उसके बाद हाफ टी स्पून कलौंजी, हाफ टी स्पून अजवाइन डाल दी हूँ। और उसके बाद ये जो अचार है, अचार का सिर्फ गूदा ले लेंगे और ये जो गुठलियाँ हैं उसको हटा देंगे। ये छोटी छोटी गुठली होती है उसको हटा देंगे और सभी अचार को अच्छे से मैश कर लेंगे। और उसके बाद इसमें, उसके बाद प्याज के साथ सभी अचार को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे हमारे, हमारा जो लिट्टी बनेगा उसमें बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा अचार डालने से। तो अचार ज़रूर डालें। अगर आप अचार नहीं डालना चाहते हैं तो यहाँ पे नींबू का रस भी डाल सकते हैं। एक नींबू का रस डाल दें और इसे हाथों से इस तरह से अच्छे से इसको मसलते हुए मिक्स करेंगे। इससे बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है और हमारा जो प्याज है वो भी सॉफ्ट हो जाता है। तो अच्छी तरह से सभी को मिक्स कर ली हूँ। उसके बाद अब इसमें डालेंगे चना का सत्तू। ये चने का सत्तू है, तो भुना हुआ चना को बिल्कुल बारीक पीस कर तैयार कर लेते हैं तो बन जाता है सत्तू। तो वो यही, ये वही चने का सत्तू है। और उसके बाद डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से इसको। हाँ, इसको भी हाथ से ही मिक्स करेंगे तभी ज़्यादा अच्छे से मिक्स होगा। तो पहले नमक डाल देती हूँ मिक्स करने से पहले। तो डेढ़ टेबल स्पून नमक डाल दी हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालें, अगर कम बना रहे हैं तो नमक कम डालें। तो नमक डालकर अच्छे से सभी को मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से इसे हाथों से ही मिक्स करें, ये चम्मच से बिल्कुल मिक्स नहीं होता है अच्छे से। तो हाथों से इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो मिक्स कर दी हूँ, लेकिन ये अभी भी ड्राई ड्राई लग रहा है। तो इसमें वन टेबल स्पून और सरसों तेल डाल दी हूँ और डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसमें थ्री टेबल स्पून तेल का यूज की हूँ। इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स होकर तैयार हो गया। तो देखिए अच्छे से हमारा सत्तू बनकर तैयार है। तो अब चलते हैं आटा गूंथ कर तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको जितनी ज़रूरत है उतना आटा ले लें। तो आटा ले लूँ। उसके बाद हाफ टी स्पून डालेंगे अजवाइन, हाफ टी स्पून डालेंगे कलौंजी, नमक स्वाद के अनुसार हाफ टी स्पून नमक। उसके बाद टू टी स्पून डालेंगे घी।
तो घी डालकर घी मोयन के लिए डाल रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है लिट्टी में, तो ज़रूर डालें। और उसके बाद सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से सभी को मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट सा डो बनाकर तैयार करेंगे। तो घी को अच्छे से मिक्स कर ली हूँ, उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से गूँथ कर तैयार कर लेते हैं। तो आटा गूँथते समय बहुत ही ध्यान रखें, थोड़ा थोड़ा ही पानी डालें, क्योंकि इस आटे को थोड़ा सा टाइट डो बनाकर तैयार करेंगे। इसको गीला नहीं बनाना है रोटी के जैसा, जैसे हम पूरी का आटा का डो बनाते हैं बस उसी तरह का डो बनाकर तैयार करना है, थोड़ा टाइट। तो सारे आटे को अच्छे से एक जगह इकट्ठा कर ली हूँ। उसके बाद हाथों से इस तरह से इसको मसलते हुए सॉफ्ट करना है, ताकि जब हम लिट्टी बनाएं तो बहुत ही अच्छे से बनकर तैयार होगा। तो देखिए आटे को अच्छे से गूँथ कर तैयार कर ली हूँ और इसे दो मिनट या पाँच मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो छोड़ दी थी और उसके बाद एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। उसके बाद अब इसकी लिट्टी बनाते हैं। तो लिट्टी बनाने के लिए एक नींबू के आकार का लोई ले लेंगे, बहुत बड़ी बड़ी नहीं बनाएंगे, छोटी छोटी बनाएंगे। और उसके बाद आटे को अच्छे से चिकना कर लेंगे, लोई को अच्छी तरह से चिकना कर लेंगे। और उसके बाद इसमें हमने जो सत्तू बना कर रखा है उसको स्टफिंग करेंगे। तो इस तरह से बहुत ही टेस्टी हमारा लिट्टी बनकर तैयार होता है। तो देखिए इस तरह से बीच में लोई को इस तरह से बीच में गड्ढा कर लेंगे और उसके बाद वन टीस्पून डालेंगे इसमें स्टफिंग सत्तू वाली। इस एक स्टफिंग से बहुत सारी recipe बना सकते हैं। इससे लिट्टी भी बनता है, पराठे भी बनते हैं, कचौड़ियाँ भी बनती हैं। इसकी बहुत सारी recipe बना सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो देखिए इस तरह से उसके बाद बंद कर दी हूँ। तो अच्छे से बनाकर बंद कर लूँगी और इसी तरह से सारे लिट्टी को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। Subscribe ka bail icon button ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो देखिए सारे लिट्टी को बनाकर तैयार कर ली हूँ, गैस ऑन कर ली हूँ और अप्पे मेकर चढ़ा दी हूँ। आज अप्पे मेकर में ही लिट्टी बनाएंगे, बहुत ही अच्छी बनती है। और उसके बाद एक एक करके सभी लिट्टी को इसमें डाल देंगे और मीडियम से लो फ्लेम पर इस लिट्टी को अच्छे से सेकना है। तो शुरू में पाँच मिनट गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखें और इसे थोड़ी थोड़ी देर पर इस तरह से चम्मच की हेल्प से इसको उलट देंगे, जिससे कि चारों तरफ से अच्छे से एक बराबर ये अच्छे से सिक कर तैयार हो। तो इसी तरह से पूरे लिट्टी को अच्छे से थोड़ी थोड़ी देर पर उलटते पलटते हुए अच्छे से ब्राउन कलर आने तक इसको सेक लेंगे। जब तक हमारी लिट्टी सिक रही है तब तक एक आल एक भरता बना लेते हैं बैगन का। तो इसके लिए मैं बैगन को गैस पे भून ली हूँ।
अच्छे से थोड़ा सा तेल लगाकर अच्छे से बैगन को भून ली थी। उसके बाद सारे बैगन का छिलका अच्छे से उतार लेंगे, बैगन और टमाटर का। तो इसके लिए दो बैगन ली थी और चार टमाटर इसको अच्छे से भून ली हूँ और चारों का छिलका उतार ली हूँ। उसके बाद इसमें उबले हुए आलू लेंगे। ये मीडियम साइज़ के पाँच आलू हैं तो पाँच आलू ले रही हूँ। उसके बाद सभी को अच्छे से हाथों से ही मैश करेंगे। इसको हाथ से ही अच्छे से मैश कर लें तो बहुत ही अच्छे से मैश हो जाता है और चोखा और बहुत ही अच्छा बनता है चोखा या भरता। तो देखिए सभी को अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। और उसके बाद अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे। आप चाहें तो इसको गैस पे भून भी सकते हैं प्याज के साथ। प्याज को अच्छे से थोड़ा सा तेल डालकर भून सकते हैं। तो देखिए हमारा भरता तो उधर अच्छे से मैश करके रख ली हूँ। उसके बाद लिट्टी दिखा रही हूँ कि अच्छे से लिट्टी भी हमारी अच्छे से सीख कर तैयार है। तो उलट पलट कर अच्छे से इसको भी सेक ली हूँ। तो सभी लिट्टी को निकाल कर रख लेंगे। तो भरता बना लेते हैं। तो इसके लिए थोड़ा सा धनिया पत्ती ली हूँ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा, एक हरी मिर्च, छः से सात लहसुन की कलियाँ, सभी को बिल्कुल बारीक कट कर लेंगे। और उसके बाद बैगन के भरते में डाल देंगे। थोड़ा नमक स्वाद के अनुसार डाल दें, हाफ़ टी स्पून नमक और वन टी स्पून डालूँगी सरसों तेल। इस recipe में सरसों तेल का ही यूज करें, इससे बहुत ही अच्छी बनती है। इसमें रिफाइंड ऑयल या घी का यूज ना करें। तो डालकर सभी को अच्छे से मिक्स कर लूँगी और उसके बाद सर्व कर लेती हूँ। बहुत ही टेस्टी हमारा इस तरह से बैगन का भरता बनकर तैयार होता है। आप चाहें तो इसमें प्याज को भूनकर भी डाल सकते हैं। मैं इस भरते में प्याज का यूज नहीं की हूँ, आप चाहें तो कर सकते हैं। तो बैगन का भरता हमारा बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। तो अब चलते हैं लिट्टी को भी सर्व करते हैं। तो लिट्टी भी हमारी बनकर तैयार है। तो अब इसको थोड़ा सा घी लेंगे और घी में इस तरह से लिट्टी को डिप कर लेंगे। तो सभी लिट्टी को इस तरह से डिप कर लेंगे। घी से बहुत ही टेस्टी लगती है लिट्टी, तो घी ज़रूर यूज करें इस recipe में। तो सभी को अच्छे से डिप करके तैयार कर लेती हूँ। उसके बाद अब इसे सर्व कर लेती हूँ। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी और एमी recipe बनकर तैयार है। तो इसे बैगन के भरते के साथ और धनिया और आंवले की चटनी और मूली के साथ इसे सर्व की हूँ। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी recipe है। एक बार इस recipe को आप ज़रूर ट्राई करें। मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.